Hello everyone, welcome back my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? ऐसा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ बहुत ही यूजफुल वीडियो शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कर देना। देखिए, मूंगफली जब हम खाते हैं तो गिरी को खाना बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह से भून लेते हैं तो गिरी बहुत ही अच्छी लगती है। चलिए नेक्स्ट tips में आगे बढ़ते हैं। तो ये देखिए, जैसे हम पराठे बनाते हैं, आलू के पराठे बहुत ही फेमस होते हैं और बच्चों को काफ़ी पसंद आते हैं। जब पराठे घर में ना हो, आप जैसे घर में सूखी सब्ज़ी बनाते हैं तो उसके पराठे बना सकते हैं। देखिए, मैंने आलू गोभी की सब्ज़ी बनाई थी और मेरा बेटा आलू के पराठे की जिद कर रहा था। आलू बॉईल करने में काफ़ी टाइम लगता तो मैंने सोचा क्यों ना सब्ज़ी में से आलू लेकर और गोभी लेकर मैथ करके और पराठा बनाया जाए, काफ़ी टेस्टी बना था। तो मैंने सोचा क्यों ना ये वीडियो शेयर की जाए, बहुत ही अच्छी tips है, एक बार आप भी ट्राई करके देखना। चलिए नेक्स्ट tips में आगे बढ़ते हैं। देखिए, हम मार्केट से सब्ज़ी लेकर आते हैं तो कुछ सब्जियाँ ऐसी होती हैं धोने के बाद ख़राब हो जाती हैं, कुछ सब्ज़ी ऐसी होती हैं जो हमें ऐसे ही रखनी पड़ती हैं। तो जैसे ये आलू होते हैं, आलू जैसे सर्दियों में नया आना स्टार्ट हो जाता है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो जैसे ये आलू को हम इस तरह से ही रख देते हैं तो इसमें से बहुत सारी मिट्टी निकल जाती है और फिर मिट्टी निकल जाती है तो वो किचन में ही रहती है। तो आज मैं आपके साथ एक tips शेयर करूँगी जिससे आपके आलू ख़राब भी नहीं होंगे और आपके आलू इस तरह से ही रखे रहेंगे। तो देखिए किस तरह से हमें ये आलू रखने चाहिए। और फ्रूट जब आते हैं तो फ्रूट को तो हम इस तरह से ही बास्केट में रख देते हैं। कुछ फ्रूट ऐसे होते हैं जिन्हें हम धोकर रखते हैं और कुछ फ्रूट ऐसे होते हैं जब हम खाते हैं जब ही उन्हें धोते हैं, क्योंकि जैसे फ्रूट के अंदर पानी जाने का भी डर रहता है जिससे हमारे फ्रूट ख़राब हो जाते हैं। तो उसके लिए मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी tips बताऊंगी। जैसे फ्रूट हम रखते हैं तो उन्हें बहुत ही संभाल कर बास्केट में रखना चाहिए। जैसे देखिए बनाना है, बनाना अगर कहीं से टूट जाएगा, अगर हम उसे धोने लग जाएंगे ना तो वहीं से उसके अंदर पानी चला जाएगा और उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। जैसे अमरूद है, आप अमरूद को धोकर रख सकते हो। तो ये सारी फ्रूट हम जब स्टोर करते हैं तो ये छोटी-छोटी बातें आपको याद रखनी चाहिए। और फ्रूट को बास्केट में अच्छी तरह खुले में रख दीजिए। हम ऐसे ही फ्रूट को स्टोर करते हैं। अब देखिए, हम लाते हैं आलू, मार्केट से इकट्ठा आलू लाते हैं और इन्हें धोकर रखने की सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो देखिए इस तरह से हम सिंक को अच्छी तरह से खाली कर लेंगे और हम इसमें एक जालीदार बर्तन लगा देंगे। तो ये देखिए, मैंने जाली जो होती है दूध वाली जाली ले लीजिए, वो काफ़ी बड़ी होती है। अब इसके ऊपर ये सारे आलू को रख दीजिए। देखिए इस तरह से आपको आलू को रखना है और फिर आप पानी चलाकर इन आलूओं को बहुत अच्छी तरह से धो सकते हैं। इस तरह से आप आलू धोएँगे ना, बहुत अच्छी तरह से आपके आलू धुल जाएँगे। और जो आलू का जो कूड़ा होता है, जो मिट्टी होती है और थोड़े बहुत जो छिलके इसके निकलते हैं, वो इस जाली पर आ जाएँगे, जिससे कि हमारी जो सिंक का पाइप है वो भी लॉक नहीं होगा और हमारे आलू आसानी से धुल जाएँगे। देखिए, जैसे हम आलू को स्टोर करते हैं तो इस तरह की जो बास्केट होती है जाली वाली, उसमें हमें स्टोर करना चाहिए। और आलू स्टोर करने से पहले आप इसे अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए, क्योंकि इस पर जो मिट्टी होगी वो भी अच्छी तरह से धुल जाएगी। इस तरह से आप आलू इसके अंदर रखते जाइए। देखिए, एक एक करके आप सारे आलू रख दीजिए। फिर इसके अंदर जो मिट्टी लगी रहती है ना आलू की, वो सारी निकल जाती है। और हम जाली वाली बास्केट में आलू रखते हैं ना तो हमारे आलू ख़राब भी नहीं होते हैं, हमारे आलू सुरक्षित रखे रहते हैं। जैसे नए आलू धोने के बाद ख़राब हो जाते हैं, इस तरह की जाली वाली बास्केट में आप आलू रखोगे तो आपके आलू कभी ख़राब नहीं होंगे। तो ये पहले मैंने एक्सपीरियंस किया है, फिर आपके साथ ये वीडियो शेयर की है। उम्मीद है आपको ये मेरी टिप्स पसंद आएगी। देखिए, इस तरह से हम आलू को स्टोर कर सकते हैं। नए आलू स्टोर करना बहुत ही मुश्किल होता है, लेकिन जाली वाली बास्केट में आप बहुत अच्छी तरह से आलू को स्टोर कर सकते हो और आलू को ना खुले में ही रखना चाहिए, जिससे कि आपका आलू ख़राब नहीं होगा, लॉन्ग टाइम तक चलेगा। तो ये देखिए, मैंने जाली वाली जो बास्केट होती है उसमें आलू को स्टोर कर दिया है। आप इसके नीचे एक ट्रे लगा दीजिए, जिससे इसका जो पानी है वो निकल जाएगा। और देखिए, जैसे आलू धोने में जो मिट्टी निकली थी, जो छिलका निकला था, वो इस ट्रे पर रह गया है। और मिट्टी देखिए इस तरह से सिंक के अंदर चली गई है। मिट्टी तो बह जाती है, जो छिलके होते हैं ना वो नहीं बहते हैं। छिलके को हम उठा के डस्टबिन में डाल देंगे। इस तरह से आप आलू को धो सकते हैं। और फिर इस जाली की मदद से हम पूरी सिंक को अच्छी तरह से साफ़ कर सकते हैं। और जो हमारी सिंक की जाली होती है उसमें जो छिलके होते हैं उसे भी उठा के हम डस्टबिन में डाल देंगे। देखिए, हमारी सिंक भी साफ़ हो गई, हमारे आलू भी साफ़ हो गए। आई थिंक आपको ये टिप्स बेहद पसंद आई होगी। चलिए नेक्स्ट टिप्स में आगे बढ़ते हैं। देखिए, जैसे गैस पर हम नारियल तेल को इस तरह से गर्म करते हैं तो हमारी बोतल ख़राब हो जाती है और जब बोतल ख़राब हो जाती है तो देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। उसके लिए आपके लिए बहुत एक छोटी सी kitchen tips शेयर करने जा रही हूँ। तो देखिए, आप एक बर्तन में, बड़े से बर्तन में पानी ले लीजिए, गैस को ऑन कर लीजिए और इस तरह पानी में इस बोतल को रख दीजिए, जिससे कोकोनट ऑयल पिघल जाता है और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बच्चों के लिए हम सर्दियों में कोकोनट ऑयल ही इस्तेमाल करते हैं और बच्चों के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। और जैसे आपकी बोतल ऑयल से फुल भरी हो तो मेरी बोतल थोड़ी खाली हुई थी, जितनी खाली है उतना ही मैंने पानी लिया है। तो आप इसमें ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं और फिर ऊपर तक इस तरह से रख सकते हैं। ज़्यादा पानी में ज़्यादा ऑयल अच्छी तरह से पिघल जाता है। इस तरह से आप ऑयल को पिघला सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं।
और जैसे उसके हिसाब से आपको लेना है, बोतल में कितना ऑयल है उस हिसाब से आपको पानी लेना है। ये छोटी सी tips को आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। देखिए आपको निकाल के दिखाऊंगी और इस तरह से ऑयल हमारा निकल चुका है। आप इसका इस्तेमाल अपने लिए, अपने बच्चों के लिए कर सकते हो। और जो पानी गर्म हुआ है आप उसका भी इस्तेमाल आप बच्चों के हाथ मुंह धोने के लिए कर सकते हो। I think आपको ये tips बेहद पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और कौन सी tips आपको मेरी बेहद पसंद आती है मुझे कमेंट में बताना और मेरी वीडियो आप कहाँ कहाँ से देख रहे हो ये भी मुझे कमेंट में बताना। Thank you.